बिस्मिल्ला रुक्मान रहीम, अस्तनामु आलेकुम नाजरीन, वेल्कम बैग तो मैं चैनल आईशा हेल्ट विड्वीटी तो दोस्तों कैसे हैं आप कमेंट करके मुझे जरूर बताएगा, मुझे बहुत ही अच्छा लगेगा अक्सर बच्छों और बड़ों को दाइमी नजला और खांसी की शिकायत रहती है जो के बजायर छोटी से विमारी दिखाई देती है, जिसे काफी लोग तो नजर अंदाज भी कर देते हैं पिर आहिस्ता आहिस्ता ये मर्स इतनी शिदद इक्तियार कर लेता है कि मरीज के सर में मुसलसल दर्द रहता है जिसम में कमजोरी आ जाती है, कभी कभी तो इसकी वज़ा से आँखों से पानी भी बहने लगता है हलक में खराश और बुखार सी कैफियत भी पैदा हो जाती है ऐसे ही मरीजों के लिए आज एक ऐसा जबर्दस नुसका लेकर हाजिर हूई हूँ जिसके इस समाल से आपका ये मर्स मुकमल खतम हो जाएगा और अगर आपको बलगमी खासी की शिकायते तो उसका भी इलाज इसी वीडियो में बताऊंगी तो आगे बढ़ने से पहले जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और अगर आपने पहले से ही मेरे चैनल सब्सक्राइब किया हुआ है तो आपकी दिल से शुकर गुजार हूँ तो सबसे पहले आपने मुलेठी पॉर्डर लेना है ये आपको पंसारी स्टोर से मिल जाएगा इसे इंगलिश में लिकोराइस पॉर्डर कहते हैं दो चमच आपने ये पॉर्डर लेना है अब आपने जो चीज इसमें डालनी है वो है लॉंग लॉंग को आपने पीस कर पॉर्डर बना लेना है एक चमच आपने पिसी होई लॉंग इसमें डालनी है अब जो चीज आपने इसमें डालनी है वो है cinnamon powder यानी darchini ka powder ये मेरे घ़र में ही पिशा है आप भी इसे घ़र में ही पीश सकते हैं इसका आपने अदा चमश डालना है अब जो जीज आपने इसमें डालनी है वो है fill fill दरास ये आपको herbal store से मिल जाएगी इसे इंग्लिश में लॉंग पेपर भी कहते हैं इसको भी आपने फीसकर पॉडर बना लेना है और आदा चमची इसका शामिल करेंगे अब आखरी चीज जो आपने इसमें डालनी है वो है हनी यानि के शहर शहर आप इतना डालेंगे कि ये माजून की शकल इक्तियार कर ले थोड़ा थोड़ा करकर शहर डाले और मिक्स कर ले साथी साथ वीडियो को लाइक भी कर दे ये देखें आपका माजून तयार है इसका आपने बस आदा चमच राज सोने से पहले खाना है और इसे खाकर सो जाना है इसे खाने के बाद नहीं आप कुछ खाएंगे और नहीं पानी वगरा पीएंगे बस सो जाएंगे इंशालला खासी रजला और जुकाम कुछी दिन में मुकमल खतम हो जाएगा अब चलते हैं बलगमी खासी के नुस्के की तरफ तो इसके लिए आपने करना ये है कि जब रात को सोने लगे तो एक मुट्टी छिले हुए चने खाने है और चने खाने के बाद थोड़ा सा गुड़ खाना है एक इंश के करीब गुड़ आपने खाना है और फिर इसके उपर कुछ नहीं खाना और नहीं कुछ पीना है बस सो जाना है यकीन करें एक ही बार के इस्तमाल से इसके ऐसे बहतरीन विजर्ण्स मिलेंगे कि आप बजार की महंगी महंगी दवाईयों को भूल जाएंगे तो आप इसे मेरे कहने पर एक बार जरूर ट्राय करें और अपना एक्स्पिरियंस मेरे साथ जरूर शेयर करें वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें कमेंट करें और शेयर करें और साथ ही साथ मेरे चैनल को सबस्क्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलें चैनले अब इजाज़त दें इन्शाला फिर मिलती हूं नेक्स वीडियो के साथ तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रुकिएगा दुआओं में याद रुकिएगा अल्ला आफिस